नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel creative videos में। आज से कुछ दिन पहले हमने इस प्रकार का एक डेढ़ सौ वाट का power inverter बनाया था और इसमें हमने इस प्रकार का देख सकते हैं पल्स ट्रांसफार्मर यूज में लिया था, जिसकी वाइंडिंग हमने खुद ही करी थी। तो उस वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैं स्टेप बाय स्टेप आपको इस प्रकार का इन्वर्टर बना के दिखाऊंगा और इसका जो ट्रांसफार्मर है इसकी वाइंडिंग भी करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास काफ़ी अलग अलग साइजेस में पल्स ट्रांसफार्मर है और इनमें से बहुत ज़्यादा जो ट्रांसफार्मर है, मतलब सारे कुछ ट्रांसफार्मर हमारे जो ATX कंप्यूटर की पावर सप्लाई होती है उसके ट्रांसफार्मर है। तो उसकी रिवाइंडिंग आज की वीडियो में दिखाऊंगा और किस प्रकार से उसको रिवाइंड करना है या कितने टर्न आपको देना है वो सारा डिटेल आपको इस वीडियो में दूंगा। तो सबसे पहले मैं इस वाले छोटे से इन्वर्टर की आपको टेस्टिंग दिखा देता हूँ कि हमारा जो छोटा सा जो ट्रांसफार्मर है पल्स ट्रांसफार्मर, ये हमारी कितनी ज़्यादा एनर्जी जनरेट कर सकता है, मतलब पावर जो हमारी कन्वर्ट कर सकता है 220 वोल्ट में। तो अभी देख सकते हैं 100 वाट का जो बल्ब है पूरी ब्राइटनेस के साथ ग्लो हो रहा है और ये पीक टाइम के लिए 200 वाट भी चला लेता है, लेकिन 150 वाट ये कंटिन्यू हैंडल कर लेता है, इतना छोटा सा ट्रांसफार्मर। तो आज के वीडियो में हम 350 वाट के ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग करेंगे और इसके अगली वीडियो में हम इसकी जो इन्वर्टर की पीसीबी है वगैरह वो डिज़ाइन करके बनाएंगे और फिर उसकी अगली वीडियो में हम प्रॉपर एक इन्वर्टर बनाएंगे फीडबैक सिस्टम के साथ में। मतलब ये वीडियो सीरीज़ आएगी, कुछ वीडियोज आएगी सीरीज़ में। अभी देख सकते हैं यहाँ पर कुछ ट्रांसफार्मर की मैंने ऑलरेडी वाइंडिंग की है और ये कन्वर्टर बॉक्स का ट्रांसफार्मर है जिसकी मैंने वाइंडिंग करी थी, लेकिन ये परफेक्ट वाइंडिंग नहीं है। और आज का वीडियो में मैं आपको परफेक्ट वाइंडिंग किस प्रकार से आपको करनी है और कितने टर्न आपको देने हैं तभी आपको आउटपुट में बढ़िया वोल्टेज मिलेगी, वो सारा दिखाऊंगा। तो इसके लिए मैं जो ATX computer power supply है 350 वाट की जो पावर सप्लाई है उसका ट्रांसफार्मर यूज में ले रहा हूँ। और यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी एक फाइव हंड्रेड वाट के ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग करी है। डाटा के हिसाब से ये 500 वाट हैंडल कर सकता है कंटिन्यू। तो इस पर भी अभी वीडियो नहीं बनाऊंगा, कुछ दिनों बाद वीडियो इस पर ज़रूर बनाऊंगा, लेकिन पहले जो वीडियो आएगी वो हमारी ATX computer power supply की जो ट्रांसफार्मर होता है उसी के ऊपर वीडियो आएगी। और इसमें भी अलग अलग साइज़ के ट्रांसफार्मर आते हैं, तो आगे वीडियो में बताऊंगा किस प्रकार से उसकी भी आपको वाइंडिंग करनी है। तो सबसे पहले इस ट्रांसफार्मर को हमको पूरा अनवाइंड कर लेना है, मतलब इसकी जो इंसुलेशन टेप वगैरह सारे निकाल लेना है और जो पुरानी वाइंडिंग है इसको कम्प्लीटली बाहर निकाल लेना है, और जिससे कि हम इसकी वाइंडिंग पूरी दोबारा से कर पाए। और डाटा वगैरह आपको सारा बता दूंगा किस प्रकार से। हालांकि आप इसकी जो कैलकुलेशन है आप इसके एप्लीकेशन किसी एप्लीकेशन द्वारा भी कर सकते हैं, जिसमें कि पुश पुल ट्रांसफार्मर जो हमारा पुश पुल टोपोलॉजी होती है, हाफ हाफ ब्रिज टोपोलॉजी होती है और फ्लाईबैक टोपोलॉजी होती है। हालांकि ये जो कोर है ये फ्लाईबैक के लिए डिज़ाइन नहीं है, ये पुश पुल टोपोलॉजी और हाफ ब्रिज के लिए डिज़ाइन है। तो पहले इसको कोर को आपको गर्म पानी में बॉईल कर लेना है ताकि ये इसका ग्लू छूट जाए और हमारी कोर इजीली अलग हो जाए। तो देख सकते हैं मैंने दोनों कोर्स अलग कर लिया है और इनको अभी जो ट्रांसफार्मर हमारा बॉबिन है, मतलब जो ट्रांसफार्मर है उसको कम्प्लीटली उसकी वाइंडिंग निकालेंगे और फिर आपको मैं दिखाता हूँ कम्प्लीटली इसकी इसको अनवाइंड करके। और अभी देख सकते हैं तो हमने पूरा ट्रांसफार्मर अनवाइंड कर लिया है और इसका बस खाली बॉबिन बचा है जिसमें कि हमारी वाइंडिंग होगी अभी। और यहाँ पर देख सकते हो। और ये इसकी जो कोर्स है वो देख सकते हैं, ये रेक्टेंगल कोर नहीं है, सॉरी स्क्वायर में नहीं है, ये गोल कोर है, सेंटर वाली जो कोर है। किसी पावर सप्लाई में ये जो है बीच में स्क्वायर भी आती है, किसी में गोल भी आती है, लेकिन उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप डाटा के हिसाब से कैलकुलेट करोगे तो बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब होगा। यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ जिस प्रकार से आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास दो तरह के वायर है। एक तो मल्टीपल थिन वायर है, मतलब उसमें तीस से चालीस वायर मैंने बहुत ज़्यादा थिन वायर यूज़ में लिए हैं। या फिर आप पॉइंट फाइव एम एम से नीचे के कोई भी वायर ले सकते हो, पॉइंट फाइव एम एम या पच्चीस गेज के चार या पाँच वायर जो पैरेलल में करके यूज़ में भी ले सकते हो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग के लिए। यहाँ पर हमको प्राइमरी वाइंडिंग में तीन टर्न देके एक लूप निकालना है जीरो वोल्टेज के लिए, फिर वापस इसमें तीन टर्न देने हैं। मतलब जो प्राइमरी वाइंडिंग है वो हमारी थ्री जीरो थ्री की होगी और इसको हम पहले ही कर ले रहे हैं, मतलब प्राइमरी वाइंडिंग पहले कर रहे हैं, जो हमारी इनपुट होगी ट्वेल्व वोल्ट जो हमको मॉसफेट के द्वारा इसको ड्राइव करेगी इस वाले ट्रांसफार्मर को, तो इसको यहाँ पर लगा लिया है। और यहाँ पर आपको इंसुलेशन अच्छे से कर देना ट्रांसफार्मर में, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हाई फ्रिक्वेंसी पे काम करता है। अराउंड ये fifty to fifty five kilo hertz के आसपास वर्क करेगा। और यहाँ पर अगर लीकेज करंट थोड़ा सा भी हुआ तो आपका ट्रांसफार्मर तो जलेगा ही जलेगा, साथ में आपका पूरा सर्किट जल जाएगा, जहाँ पर आपके मॉसफेट वगैरह भी उड़ सकते हैं अगर ट्रांसफार्मर शॉर्ट हुआ तो। तो इसके बीच में लेमिनेशन जो आप इंसुलेशन दे रहे हो वो बहुत अच्छा इंसुलेशन देना है, खासकर प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच में इंसुलेशन इंसुलेशन जो है काफ़ी बढ़िया देना है। और अगर आपको थोड़ी लो फ्रीक्वेंसी पे और थोड़ी कम वाटेज पे इसको रन करना है तो आप इसमें टर्न्स की संख्या बढ़ा सकते हो। जहाँ तक कि मैंने पिछले वीडियो में जो ट्रांसफार्मर है उसकी वाइंडिंग करी थी, उसमें मैंने सेवन प्लस सेवन टर्न दिए थे, आप उस प्रकार से भी दे सकते हो। वो अराउंड ट्वेंटी किलो से लेकर थर्टी फाइव किलो या फोर्टी किलो हर्ट्स के बीच में काम कर जाता है। और आगे मतलब जो सीरीज़ आएगी उसमें आपको बताऊंगा किस प्रकार से आपको ट्यून करना है, जो फ्रिक्वेंसी है हमारी ट्रांसफार्मर के साथ किस प्रकार से ट्यून करनी है, जिससे कि हमारा एनर्जी लॉस ना हो ट्रांसफार्मर में और जो मॉसफेट हीटिंग वगैरह ना हो। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने अच्छे से इसको ट्रांसफार्मर को इंसुलेट कर लिया है। और मेरे पास जो इंसुलेशन के लिए काम ले रहा हूँ ये पेपर इंसुलेशन है, जिसमें कि ऊपर लेमिनेटेड पेपर इंसुलेशन है और ये काफ़ी थिक है, तो इसमें शॉर्टिंग का इश्यू होगा नहीं। जिस प्रकार से मतलब जिस डायरेक्शन में हमने प्राइमरी वाइंडिंग करी थी थ्री प्लस रिटर्न, उसी डायरेक्शन में हमको वाइंडिंग करनी है zero point five M M copper wire से। और डबल इंसुलेटर को डबल इंसुलेटेड कॉपर वायर मिले तो वो भी ले सकते हो या फिर सिंगल से भी चल जाएगा। और यहाँ पर जो वायर की गेज भी बता दे रहा हूँ, या तो आप अगर कोर साइज थोड़ी सी बड़ी है तो चौबीस नंबर भी ले सकते हो, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन है पच्चीस नंबर वायर लो, ताकि अच्छे से आपकी वाइंडिंग फिट आ जाए और बीच में मतलब आपके जो कोर है वो फिट आ जाए पसीना। तो इस प्रकार से आपको देख सकते हैं जिस डायरेक्शन में हमने पहले टर्न दिए थे उसी डायरेक्शन में आपको नाइन्टी टर्न देने हैं, मतलब थ्री प्लस थ्री टर्न हमने वहाँ पर दिए थे, और जिस डायरेक्शन में वो टर्न दिया था उसी डायरेक्शन में नाइन्टी टर्न देंगे। और अगर आप जो प्राइमरी है उसमें सेवन प्लस सेवन टर्न दे रहे हो तो आप वहाँ पर छब्बीस या सत्ताईस नंबर वायर ले यूज में लेना पड़ेगा और वन फोर्टी से वन फिफ्टी टर्न देने पड़ेंगे आपको, तभी आपको आउटपुट में प्रॉपर वोल्टेज मिल पाएगी। अभी देख सकते हैं हमने इसकी वाइंडिंग कंप्लीट कर दी है और अभी इसको प्रॉपर इंसुलेट करेंगे और फिर इसकी कोर भी लगाएंगे। लेकिन याद रखना, इसको आपको यूज में ले रहे हो तो सर्किट में लगाने से पहले इसको प्रॉपर वार्निश करना है ताकि इसमें हमिंग इश्यू ना हो, हीटिंग इश्यू ना हो और इसका इंसुलेशन ख़राब होने का कोई दिक्कत ना रहे। क्योंकि हाई फ्रिक्वेंसी जितने भी टोपोलॉजी भी काम करते हैं हाई फ्रिक्वेंसी पे कंपोनेंट्स या ट्रांसफार्मर या इंडक्टर कुछ भी हो, उनको आपको वार्निश करना ज़रूरी होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो पेपर टेप मैं यूज में ले रहा हूँ, जो इंसुलेटेड पेपर टेप है बहुत ज़्यादा थिक है, तो इसमें लीकेज करंट का कोई इश्यू होगा नहीं और आपको जितना भी आपको इंसुलेशन देना है वो अच्छा ही देना है। और जो हमने सेकेंडरी वाइंडिंग करी थी उसकी हर लेयर के बीच में हमने जो हमारी इलेक्ट्रिक टेप है उससे इंसुलेशन किया था, तो वो भी काम कर जाएगा। लेकिन प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में आपको डबल इंसुलेशन देना है, डबल से ट्रिपल इंसुलेशन, जिससे कि दोनों वाइंडिंग शॉर्ट ना हो और आपका जो कोर है वो डैमेज ना हो, मतलब ट्रांसफार्मर डैमेज ना हो। अभी देख सकते हैं यहाँ पर इसकी कोर वगैरह भी हम फिट कर लेंगे अच्छे से और आपको दिखाऊंगा एंड में मैंने कितने ट्रांसफार्मर वगैरह इस प्रकार से बनाए हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं जो कोर्स है आपस में पूरी तरह से चिपक जाने चाहिए। और एक बात और बता दूं, ये जो फ्लाई बैक कोर होती है उसके बीच में जब आप कोर को हाथ में पकड़ोगे तो दोनों साइड जो हमारी ई कोर होती है उसके बीच वाले सेंटर वाली जो लेग होती है उन दोनों उनके बीच में गैप नहीं रहना चाहिए। अगर उनके बीच में गैप आता है तो वो फ्लाई बैक कोर होती है, वो हमारी पुश पुल टोपोलॉजी भी काम नहीं कर पाएगी। और हमारी अगर आप उसको वाइंडिंग करके यूज पे लगोगे तो बहुत ज़्यादा जल्दी हीट होकर मॉसफेट हमारे उड़ जाएंगे, वो इसके ऊपर काम नहीं करती है। ये कोर जो है आपस में पूरी तरह से टच होनी चाहिए, जो इसकी तीनों लेग वो आपस में दूसरी तीनों लेग के साथ में टच होनी चाहिए, मतलब जो ई कोर्स है वो आपस में पूरी बंद होनी चाहिए, ठीक है। तो उसी प्रकार से और जो आप इसको इंसुलेट कर रहे हो टेप से, उसको प्रॉपर खींच के टेप को इंसुलेट कर देना ताकि इसकी इंडक्टेंस बढ़ जाए। अगर इंडक्टेंस कम रहेगी तो इसमें हीटिंग इश्यू होगा, ठीक है। और इसको कंप्लीट करने के बाद ही, मतलब इसमें वायर सोल्डर करने के बाद ही आप इसको वार्निश करना, क्योंकि बाद में वायर्स वगैरह सोल्डर हो नहीं पाएंगे। तो इसको सबसे पहले मैं इसके वायर्स को सोल्डर कर लूँगा और फिर आपको दिखाऊंगा किस प्रकार से है। लेकिन आप अभी देख सकते हैं ये जो दूसरा वाला ट्रांसफार्मर है, अभी मैंने इसको भी वार्निश नहीं किया है क्योंकि ये सिर्फ मैं टेस्टिंग पर्पज़ के लिए इसकी वाइंडिंग करी थी अभी, क्योंकि जनरली आपको जो वाइंडिंग करनी होती है आपकी जो आईसी की आउटपुट वो जो फ्रीक्वेंसी होती है या फिर आपकी सर्किट की फ्रीक्वेंसी होती है उस हिसाब से कैलकुलेट करके करनी होती है। लेकिन मैं उस प्रकार से आपको नहीं बता रहा, मैं बस आपको एक सिंपल तरीका बताऊंगा जिस प्रकार जिससे आप कोई भी जो ट्रांसफार्मर पल्स ट्रांसफार्मर है उसको किसी भी सर्किट के साथ में यूज़ में ले सको, मतलब किसी भी इन्वर्टर सर्किट में किसी कितने भी टर्न पे, ठीक है। तो उसी प्रकार से अभी मैंने दो इसके वायर्स वगैरह सोल्डर भी कर लिए और हमारा यह 350 वाट तक कंटिन्यू चला सकता है जो ट्रांसफार्मर का डाटा है उस हिसाब से। अभी यहाँ पर मेरे पास कुछ जो हमारे फिर फ्लाईबैक ट्रांसफार्मर भी है, लेकिन वो इसके साथ में काम नहीं करेंगे। और जो हमने पिछली बार इन्वर्टर में 150 वाट के इन्वर्टर में ट्रांसफार्मर काम में लिया था उसके मुकाबले देख सकते हैं इसमें जो वायर का गेज है वो भी ऑलमोस्ट डबल ही है, डबल से भी ज़्यादा है।
जो हमारी मल्टीपल थिन वायर्स है। अगर आप कोई भी ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग कर रहे हो, जो पल्स ट्रांसफार्मर या हाई फ्रिक्वेंसी ट्रांसफार्मर वगैरह है या इंडक्टर है, तो उसमें आप 0.5 पॉइंट फाइव एम एम से ऊपर मोटा वायर मत यूज़ में लो। अगर उसकी मोटाई ज़्यादा है तो आप मल्टीपल थिन वायर यूज़ में लेके उसके साइज़ का गेज बना सकते हो। अब यहाँ पर देख सकते हैं जो प्रोजेक्ट मैं बनाने जा रहा हूँ उसका डायग्राम वगैरह मेरे पास है। ये मेरा डायग्राम नहीं है, पहले बता देता हूँ, ये मैंने खुद डिज़ाइन नहीं किया है, ये मैंने गूगल से लिया है। लेकिन इसमें भी कुछ चेंजेस करना पड़ेगा हमको, अगर हमको इसको रन करवाना है हमारे ट्रांसफार्मर के साथ में। तो सेम डाटा है वो काम नहीं करेगा, मुझे पता है, क्योंकि मैं पहले टेस्टिंग कर चुका हूँ। तो इसमें कुछ चेंजेस वगैरह करने पड़ेंगे। लेकिन ये जो पीसीबी का लेआउट है वो ऑलमोस्ट सेम ही है, मतलब जो हमारे ट्रांसफार्मर है उसके पिन आउट के हिसाब से सेम है। तो ये लेआउट हम यही यूज़ में लेंगे और जो हमारी कॉपर क्लेड पीसीबी होती है उसमें पूरा सर्किट वगैरह बना के आपको पूरा इन्वर्टर सर्किट बना के दिखाऊंगा और उसके बाद में आपको डीसी से एसी भी बनाने, बनाने वाला सर्किट भी बना के दिखाऊंगा।